कुदरत ने ये मानव शरीर में इतनी शक्तियाँ खास खास कर भर दिया है कि जिसका कहीं जोटा ही नहीं मिलता है। इतना उत्तम ये मानव शरीर कुदरत ने पंच तत्वों के माध्यम से बनाया है। और एक ऐसी शक्ति जो इसको हम देवी तरीके भी जानते हैं, कुंडलिनी शक्ति तरीके भी जानते हैं, अलग अलग हर कोई नामों से, अलग अलग नामों से हर कोई मानव हम जानते हैं, जिसको हम सामान्य रीति से शास्त्रोक्त मुजब कुंडलिनी शक्ति से ही ज़्यादातर जानते हैं। कुंडलिनी शक्ति आध्यात्मिक क्षेत्र में स्थूल जगत के लिए और सूक्ष्म जगत के लिए दोनों क्षेत्र में सबसे बड़ी कुंडलिनी शक्ति ही काम करती है। लेकिन स्थूल जगत को, स्थूल जगत के लिए जो कुंडलिनी शक्ति काम करती है उसको शास्त्रों में अधोगमन कहा गया है। कुंडलिनी शक्ति ऐसे देखा जावे तो हर कोई मानव को जागृति है, लेकिन स्थूल जगत के लिए जागृत कुदरत ने रखी है, सूक्ष्म जगत के लिए सुषुप्त अवस्था में कुदरत ने रख दिया है। जो मस्तक से लेकर नीचे की तरफ जो काम करती है, यानी कि शरीर की सारी शक्तियाँ नीचे नीचे की तरफ यानी या तो बाहर की तरफ, शरीर से बाहर की तरफ जो बह रही है, इसको अधोगमन कहा जाता है शास्त्रों में। आध्यात्मिक क्षेत्र में उसको अधोगमन कहा गया है। और वही शक्ति को अधोगमन में से ऊर्ध्वगमन में परिवर्तन करके मस्तक की तरफ जब ऊपर चढ़ाई जाती है, रूपांतरित करके चढ़ाई जाती है, उनको आध्यात्मिक क्षेत्र में ऊर्ध्वगमन कहा गया है। ऊपर चढ़ाने के लिए शरीर में जो तीन से चार प्रकार की ऊर्जा होती है, सभी को रूपांतरित करके ही ऊपर चढ़ चढ़ानी पड़ती है। लेकिन हमको इसको रूपांतरित करने में हमको कुछ करना नहीं पड़ता है, हमको तो सिर्फ ध्यान प्राणायाम ही करना पड़ता है। वो शरीर सारी क्रिया आपो आप संभालती है परिवर्तन करके ऊर्ध्वगमन करने में। हमें तो सिर्फ कुंडलिनी शक्ति को ऊर्ध्वगमन करने के लिए ध्यान प्राणायाम ही करना है, बाकी सारी क्रिया ये शरीर हमारा संभाल लेती है। इस सृष्टि में जड़ और चेतन दोनों मिलके कुल चौरासी लाख योनियाँ ये प्रकृति में ब्रह्मा जी ने बनाई है। वो सभी योनियों में से मानव योनि को कुदरत ने एक ऐसी बनाई है कि मानव शरीर के मार्फत से मानव जो चाहे वो कर सकता है। वो कुदरत भी बन सकता है, परमात्मा भी बन सकता है और राक्षस भी बन सकता है, शैतान भी बन सकता है। जैसी उनकी विचारधारा वैसा ही वो मानव बनेगा। ये मानव शरीर बनाने में कुदरत ने एक अद्भुत देन है। मानव शरीर में जो भी शक्तियाँ रखी है, ऐसी शक्तियाँ और कोई दूसरे योनि के शरीर में नहीं है। ऐसा ये मानव शरीर का विज्ञान कुदरत ने भरपूर किया है। मानव शरीर में जो भी शक्तियाँ है, इसमें से पंचाणु टका शक्तियाँ कुदरत ने सुषुप्त अवस्था में रखी है, जिसको ऊर्ध्वगमन करके रूपांतरित करके ऊपर चढ़ानी पड़ती है, तब वो पंचाणु टका शक्तियाँ जागृत होती है। ऊर्ध्वगमन नहीं करेंगे तो वो अधोगमन तरीके से ही काम करती है स्थूल जगत के लिए। पंचाणु टका शक्तियाँ सुषुप्त अवस्था में है और पाँच टका शक्ति जागृत अवस्था में कुदरत ने ये मानव शरीर में रखी है। वो पाँच टका शक्ति जो जागृत अवस्था में रखी है, इसमें से भी एक टका शक्ति सौ या सौ टका फुल जागृत अवस्था में कुदरत ने ये मानव को दे दिया है। दूसरी चार टका दूसरी पूरी जो जागृत अवस्था में नहीं है, वो एक टका जो जागृत अवस्था में है, वो एक टका वाली शक्ति जो नर नारी के सहयोग से जो बालक पैदा होता है, जो बच्चा पैदा आता होता है, जिसको जनन शक्ति कहा जाती है, वही एक टका शक्ति कुदरत ने मानव को सौ सौ टका जागृत अवस्था में दिया है।
वो एक टका शक्ति के मार्फत से ही नर नारी के शरीर के माध्यम से इस सृष्टि में एक नया वारसदार पैदा होता है। एक टका शक्ति फुल जागृत अवस्था में कुदरत ने रखी है और बाकी की जो चार टका शक्ति है, पाँच टका में से, वो पूरी जागृत अवस्था में नहीं है। मानव जो शब्दों का उच्चारण करके बोलते हैं, वो सभी चीज़ें सुनते हैं, सभी चीज़ें देखते हैं और स्वाद लेते हैं, सुगंध लेते हैं। ये सभी शक्तियाँ साठ टका में से समावेश होती है। जो हम विचारते हैं, जो सभी शक्तियाँ इंद्रियों के रूप में दिया है, लेकिन वो सभी शक्तियाँ पूरी जागृत अवस्था में भी नहीं है। इसमें एक भाग जागृत है और तीन भाग सुषुप्त अवस्था में है। मानव शरीर में एक टका शक्ति ऐसी है जो सौ सौ टका पूरी जाग, पूरे पूरी जागृत अवस्था में जिसको प्रजनन शक्ति से जाना जाता है। ऐसा ये मानव शरीर कुदरत ने अनमोल बनाया है, जिसकी कोई कीमत नहीं आंक सके और आंकी भी नहीं जा सकती। ये कुदरत की ये देन है मानव योनि के लिए। सभी मानव कहते हैं कि कुंडलिनी शक्ति जागृत करनी पड़ती है। मित्रों, यहाँ बहुत बड़ी गलतफहमी में हम मानव है। कुंडलिनी शक्ति जागृति है, लेकिन वो स्थूल जगत के लिए है। इसलिए तो ये मानव शरीर मुख से बोलते हैं, कान से सुनते हैं, आँखों से देखते हैं, नाक से सूंघते हैं, परखते हैं, जीभ से स्वाद परखते हैं और एक नया मानव का बच्चा भी पैदा कर सकते हैं। ये सभी क्रिया प्रतिक्रिया शरीर में कुंडलिनी शक्ति से ही होती है। लेकिन शरीर में कुंडलिनी शक्ति अधोगमन तरीके से जागृत है। जब कुंडलिनी शक्ति अधोगमन में बहती है, तब कुंडलिनी शक्ति में सारे दोष से भरपूर होती है। कुंडलिनी शक्ति स्थूल जगत के लिए चालू होती है, वो अधोगमन के लिए कहा जाता है। और जब कुंडलिनी शक्ति अधोगमन में होती है, तब इसमें सारे दोष यानी कि सारे जो अवगुण है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, माया, भर, ये सभी अहम, राग, ईर्षा, ये सब अधोगमन कुंडलिनी में भरपूर होता है।
ये सभी दोषों अधोगमन कुंडलिनी शक्ति का ही होता है। जब कुंडलिनी शक्ति परिवर्तन होकर ऊर्ध्वगमन बनती है तो ये सारा दोषों के ऊपर मानव काबू पा लेता है, आपो आप काबू आ जाता है। इसमें हमें काबू पाने की ज़रूरत ही नहीं है। हमें सिर्फ ज़रूरत है ध्यान प्राणायाम करने की। और जब ऊर्ध्वगमन बनती है तो वो कुंडलिनी शक्ति में दोषों में से जो गुणों में परिवर्तन आपो आप होने लगता है, जैसे कि दया, समानता, साक्षी, प्रेम, लागणी, करुणता, भावना, आनंद, इस सभी गुणों, साक्षी, इस सभी गुणों कुंडलिनी शक्ति जब ऊर्ध्वगमन शक्ति में परिवर्तन होता है तब ये गुणों इसमें समावेश आपो आप हो जाता है। लेकिन जब शरीर में अधोगमन तरीके से काम करती है तब कुदरत ने जो शक्तियाँ सुषुप्त अवस्था में रखी है वो काम नहीं करती। जब कुंडलिनी शक्ति ऊर्ध्वगमन से रूपांतरित होकर ऊपर की ओर चढ़ने लगती है तब शरीर में निरोगी अवस्था भी आ जाता है। शरीर बिल्कुल निरोगी अवस्था लाकर बहुत प्रकार की शक्तियाँ जागृत हो जाती है जो सुषुप्त अवस्था में होती है। वो सभी शक्तियाँ एक के बाद एक कम राइज जागृत अवस्था में आ जाती है, आने लगती है। तब वो मानव आत्मज्ञानी बनकर उनको आत्मबोध हो जाता है। बाद में वो ब्रह्मज्ञानी भी बन जाता है। आत्मबोध, ब्रह्मज्ञानी और तत्वज्ञानी, ये तीनों की व्याख्या में बहुत तफावत है मित्रों। वो मैं आगे के वीडियो में बताऊंगा क्या तफावत है। ये प्रकृति का सारा रहस्य उनके सामने खुला हो जाता है। जो कुंडलिनी शक्ति ऊर्ध्वगमन करता है, परिवर्तन करता है, उनके सामने प्रकृति का सारा रहस्य, सारा गूढ़ रहस्य एक स्टेप बाय स्टेप खुलने लगता है। उनकी वास्तविकता उनके सामने खुलने लगती है और धीरे धीरे वो प्रकृति का मालिक भी बन जाता है, जो ध्यान प्राणायाम में नित्य दिन अभ्यास करेगा तो। ऐसा ये ऊर्ध्वगमन वाली Kundalini शक्ति का काम है। ये कुंडलिनी शक्ति के बारे में मानव में बहुत अनेक प्रकार की भ्रमणाएं फैली हुई है, लेकिन ये सारी भ्रमणा जिसने कुंडलिनी शक्ति को ऊर्ध्वगमन किया है वही मानव ये सारी भ्रमणा मिटा सकता है और कोई नहीं मिटा सकेगा। सुनी सुनाई बात वाले मानव भ्रमणा बढ़ा देते हैं। कुंडलिनी शक्ति जब अधोगमन स्थिति में होती है तब कुंडलिनी शक्ति का मुख नीचे की ओर, जमीन की ओर होता है। वो मुख जनेन्द्रिय को, जनेन्द्रिय को कहा गया है।
मानव की जनेन्द्री जमीन की ओर मुख रखकर भटकती है, लटकती है, इसी को ही नीचे की ओर मुख कहा गया है। लेकिन ये शक्ति को कुंडलिनी नाम से क्यों जाना जाता है, ये भी एक जानने का माध्यम है, बहुत जानना जरूरी है। जब योग क्रिया के माध्यम से, ध्यान प्राणायाम के माध्यम से नित्य दिन जो मानव अभ्यास करता रहे, प्रैक्टिस करता रहे, और उनका आसन जब दो घंटे से तीन घंटे के बीच में आ जाता है, तब शरीर के अंदर जो वीर्य की कोथली होती है, वो कोथली में गर्मी पकड़ने के ध्यान प्राणायाम प्राणायाम करने से गर्मी शरीर में आपो आप पकड़ आती है। वो गर्मी के हिसाब से शरीर गर्मी पकड़ता है तो वीर्य गर्म होता है। तो गर्म होने का मतलब होता है कि वो गर्म जो कोई भी प्रवाही चीज़ गर्म होती है तो उसका धुआं निकलने लगता है। तो वराल बाष्प पहले चक्र मूलाधार में साढ़े तीन आटा खाकर ही राउंड में गोल गोल मूला घूमकर मूलाधार चक्र पे पहुंचते हैं वो बाप, क्योंकि वो वीर्य की कोथली थैली में से ही वराल बाष्प निकलने की जो नशे है वो गोल स्प्रिंग के आकार में है और साढ़े तीन आटा के आकार में है। वो सब रीतसर जब हम प्रैक्टिस करते हैं वराल ऊपर चढ़ती है तो उसका साढ़े तीन आटा लेकर ऊपर चढ़ती है, वो भी हमको अनुभव होता है। इस साढ़े तीन आटा की है, इसलिए वो वराल मूलाधार में आएगी तो साढ़े तीन आटा घूम कर ही आएगी। और मूलाधार चक्र में जब प्रवेश करेगी मित्रों, यहाँ बहुत बड़ा रहस्य छुपा हुआ है। जो मंदिरों में शिवलिंग में नाग की मूर्ति रखा जाता है वो भी साढ़े तीन आटे वाली मूर्ति होती है नाग की। और शिव जी के गले में भी जो नाग दिया है वो भी साढ़े तीन आटे वाला ही नाग दिखाई देता है। ये शिवलिंग में जो नाग साढ़े तीन आटे का दिखाई देता है, शिव जी के गले में भी जो साढ़े तीन आटे का नाग दिखाई देता है, इससे कुंडलिनी शक्ति से बहुत ताल्लुकात होता है। शिवलिंग देखने में वाला नाग का सीधा संबंध ये कुंडलिनी शक्ति से ही तात्पर्य होता है। गोल गोल वराग घूमती है, इसलिए उनको कुंडलिनी कहा गया है। और वीर्य की कोथली थैली से लेकर पहला चक्र मूलाधार तक राउंड आकार में घूमकर मूलाधार में प्रवेश करती है, इसलिए उनको सर्पिणी भी कहा गया है। क्योंकि सर, सर्प जब बैठता है तो कुंडलिनी आकार में साढ़े तीन आकार लेकर ही बैठता है। जब वो खड़ा होता है तो घूम कर ही खड़ा होता है।
क्योंकि सब शांत बैठा है, हुआ होता है तो वो साढ़े तीन आटे में घूमकर बैठे रहता है। यही कारण से ये शक्ति को कुंडलिनी शक्ति से जाना गया है। ये वीर्य का वराल जब गोल गोल घूमकर ऊपर चढ़ता है, उसका अनुभव साफ रीति से योगी को होता है। और जब पहला मूलाधार चक्र का वेदन होता है, तब जैसे सांप फुफाड़ा मारते हैं, वैसे ही मूलाधार चक्र पे फुफाड़ा मारने जैसा बहुत जोरदार खेचाण होता है, आंचका होता है। अतिशय खेचाण आंचके से मूलाधार चक्र का वेदन होगा, लेकिन वो शरीर में कष्टदायक नहीं होता है, सुखदायक, आनंददायक, स्फूर्तिदायक वो दबाव होगा। खेचाण आंचका का कभी कष्ट नहीं होगा। और वो जब वराल पहले चक्र मूलाधार में दाखिल होती है, तब वो आपो आप वराल में से बिजली का रूप धारण हो जाता है मूलाधार में ही। इसलिए मूलाधार चक्र को मूल आधार कहा गया है। ये प्रकृति में वराल का एक नियम है कि कोई भी प्रवाही चीज़ का आप गर्मी देकर वराल के रूप में रूपांतरित करोगे तो वराल ऊपर आकाश की तरफ और चढ़ने लगेगी। वो वराल कभी ज़मीन की ओर नहीं जाएगी। ये प्रकृति का नियम है। वही क्रिया ये शरीर में होती है, लेकिन ये वीर्य में से वराल होती है, वो वराल ऊर्जा के रूप में परिवर्तन होती है मूलाधार में। पहले चक्र तो वराल वराल के रूप में ही रहेगी और पहले चक्र मूलाधार से प्रवेश करेगी तो वराल ऊर्जा के रूप में आपो आप परिवर्तन हो जाती है। हमको कोई परिवर्तन करने की ज़रूरत नहीं रहती है, हमको तो सिर्फ ध्यान प्राणायाम में ही आसन का समय बढ़ाना है। इसलिए मूलाधार चक्र का नाम मूल आधार। मूल आधार का मतलब होता है मूलाधार, ये ऊर्जा ही शक्ति रूप है। शक्ति रूप को अनेक नामों से जाना गया है। कोई कुंडलिनी कहते हैं, कोई सर्पिणी कहते हैं, कोई देवी स्वरूप कहते हैं। इस सृष्टि में शक्ति का मूल आधार यही है, सर्वश्रेष्ठ यही शक्ति है। यही शक्ति से सृष्टि का सर्जन हुआ है और यही शक्ति से सृष्टि चलायमान है। मानव शरीर में जो चक्रों के रूप में शक्तियाँ, वो सभी शक्तियाँ सिद्धियों के रूप में है। लेकिन ये मानव शरीर में ये सभी प्रकार की शक्तियों को जागृत करने के लिए कुदरत ने एक प्रैक्टिस का माध्यम रख दिया है।